नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको ba परीक्षा में होने वाले 10 ऐसी गलतियों के बारे में बताऊंगा जिन गलतियों की वजह से एग्जामिनर द्वारा आपका बहुत ज़्यादा नंबर काटा जाता है। तो अगर आप उन 10 गलतियों के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा जो आपके ba exam में काम करेगा। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और उन 10 गलतियों के बारे में जानते हैं। दोस्तों पहली गलती की बात की जाए तो ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं कि पेपर में जब वो कॉपी लिखते हैं तो कॉपी लिखते समय जब वो प्रश्न संख्या उत्तर संख्या लिखते हैं तो प्रश्न संख्या उत्तर संख्या लिखते समय क्या करते हैं कि तीर का निशान बनाते हैं और हेडिंग लिखते समय स्टार बनाते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे दोस्तों प्रश्न संख्या लिखा गया है और यहाँ पे दोस्तों प्रश्न संख्या लिखने के बाद यहाँ पे दोस्तों बीच में तीर का निशान बनाया गया है। उसी तरीके से दोस्तों अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो प्रश्नोत्तर संख्या लिखा गया है और यहाँ पे दोस्तों प्रश्नोत्तर संख्या लिखने के बाद यहाँ पे दोस्तों बीच में तीर का निशान बनाया गया है और यहाँ पे दोस्तों उत्तर संख्या लिखा गया है और यहाँ पे दोस्तों उत्तर संख्या लिखने के बाद क्या किया गया है, यहाँ पे दोस्तों उत्तर संख्या लिखने के बाद यहाँ पर दोस्तों बीच में तीर का निशान बनाया गया है और यहाँ पर दोस्तों नीचे देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों हेडिंग लिखा गया है और हेडिंग लिखने के बाद क्या किया गया है, यहाँ पर दोस्तों नीचे अंडरलाइन दिया गया है और अंडरलाइन के बीच में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों बीच बीच में स्टार बनाया गया है। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आप ba exam में अगर आप कॉपी लिखते समय या हेडिंग लिखते समय या प्रश्न संख्या उत्तर संख्या लिखते समय अगर आप तीर का निशान बनाते हैं या फिर हेडिंग लिखते समय अगर आप स्टार बनाते हैं दोस्तों एग्जामिनर द्वारा आपका नंबर अवश्य काटा जाएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आप फैशन डिजाइनिंग या फिर डिजाइनिंग का पेपर नहीं दे रहे हैं, यहाँ पे दोस्तों आप ba का पेपर दे रहे हैं। तो इसलिए दोस्तों अगर आप पहली गलती को करते हैं, यानी कि अगर आप प्रश्न संख्या उत्तर संख्या लिखते समय अगर आप तीर का निशान बनाते हैं या फिर हेडिंग लिखते समय अगर आप स्टार बनाते हैं तो आज के बाद से मत बनाइएगा, क्योंकि दोस्तों ये बनाना गलत होता है। अगर आपको प्रश्न संख्या उत्तर संख्या लिखना ही है तो आपको किस तरीके से लिखना है ध्यान समझ लीजिए। आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे दोस्तों आपको प्रश्न संख्या लिखना है और बीच में क्या करना है दोस्तों, बीच में आपको इस तरीके से डैश दे देना है। ये दोस्तों सही तरीका होता है लिखने का। इस तरीके से अगर आप लिखेंगे तो एग्जामिनर द्वारा आपका नंबर नहीं काटा जाएगा। आपको क्या करना है कि प्रश्न लिखना है और बीच में डैश देना है। उसके बाद से आपका जो भी प्रश्नोत्तर संख्या है, यानी प्रश्न नंबर 1, प्रश्न नंबर 2, प्रश्न नंबर 3, जो भी प्रश्न संख्या है यहाँ पे आप प्रश्न संख्या लिखिए। लेकिन यहाँ पे दोस्तों बीच में आपको तीर का निशाना नहीं बनाना है, बस आपको एक बार इस तरीके से डैश देके छोड़ देना है। उसी तरीके से अगर आपको प्रश्नोत्तर संख्या लिखना है तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको यही करना है, आपको यहाँ पे तीर नहीं बनाना है, आपको सिंपल इस तरीके से एक बार डैश देके यहाँ पे जो भी आपका प्रश्नोत्तर संख्या है आपको यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या लिख देना है और इसको छोड़ देना है। अगर आप इस तरीके से इसको ये करना चाहते हैं, ढकना चाहते हैं तो यहाँ से दोस्तों यहाँ पे लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा कि आपको बीच में इस तरीके से आपको तीर का निशान नहीं बनाना है और हेडिंग लिखते समय दोस्तों आपको स्टार बिल्कुल भी नहीं बनाना है।
या अगर आप स्टार नहीं बनाते हैं या फिर अगर आप इस तरीके से आगे भी यहाँ पे तीर का निशान लगाते हैं तो ये भी गलत होता है। जैसे मान लीजिए कि आपने यहाँ पे हेडिंग लिखा और हेडिंग लिखने के बाद अगर यहाँ पे तीर का निशान बनाते हैं तो ये भी गलत होता है। तो हेडिंग में हो या फिर प्रश्न संख्या उत्तर संख्या में हो, दोनों में आपको न तो तीर का निशान बनाना है और ना आपको स्टार बनाना है। अगर आपको हेडिंग लिखना है तो नीचे आप अंडरलाइन दे सकते हैं, लेकिन अंडरलाइन देने के बाद आपको इस तरीके से नहीं बनाना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पे दोस्तों हेडिंग लिखा गया है और हेडिंग लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे अंडरलाइन दिया गया है, यहाँ पे इस तरीके से डैश दिया गया है। तो दोस्तों हेडिंग लिखने का ये सही तरीका होता है। अगर आप इस तरीके से हेडिंग लिखेंगे तो एग्जामिनर द्वारा आपका एक भी नंबर नहीं काटा जाएगा। ये सही तरीका होता है, न कि आप यहाँ पे तीर का निशान बनाइए या फिर नीचे स्टार बनाइए। तो पहली गलती को दोस्तों याद रखिएगा, एग्जाम में आपको न तो प्रश्न संख्या लिखते समय न तो इस तरीके से आपको तीर बनाना है और हेडिंग लिखते समय न तो आपको स्टार बनाना है, इस बात को याद रखिएगा। अब दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं दूसरी गलती की तरफ। यहाँ पे दोस्तों दूसरी गलती की बात की जाए तो ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं कि कॉपी भरने के लिए शब्दों को बहुत दूर दूर लिखते हैं। दोस्तों बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये होता है कि अगर मैं शब्दों को बहुत दूर दूर लिखूंगा तो कॉपी जल्दी भरेगी और कॉपी जल्दी भरेगी तो मैं बहुत ज़्यादा लिख पाऊंगा और ज़्यादा लिख पाऊंगा तो मेरे को ज़्यादा नंबर मिलेगा। लेकिन दोस्तों एग्जाम में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, क्योंकि जो कॉपी चेक करने वाले एग्जामिनर होते हैं दोस्तों पागल नहीं होते हैं, उनको पता होता है कि कॉपी भरने के लिए दूर दूर लिखा गया है। जैसे दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर दोस्तों जो भी शब्द लिखा गया है ध्यान से देखिए, गलती नंबर दो की बात कर रहा हूँ मैं। यहाँ पर दोस्तों जो भी शब्द लिखा गया है, यहाँ पर दोस्तों शब्दों के बीच की दूरी बहुत ज़्यादा है। तो इस तरीके से दोस्तों एग्जाम में अगर आप शब्दों के बीच की दूरी इतना ज़्यादा छोड़ते हैं, यानी कि कॉपी भरने के लिए अगर आप शब्दों को बहुत दूर दूर लिखते हैं तो भी दोस्तों एग्जामिनर द्वारा आपका बहुत ज़्यादा नंबर काटा जाएगा। क्योंकि दोस्तों शब्दों को इतना दूर दूर नहीं लिखा जाता है, शब्दों के बीच की दूरी इतना नहीं छोड़ा जाता है। शब्दों के बीच की दूरी दोस्तों न तो ज़्यादा होना चाहिए और न ही कम होना चाहिए। शब्दों के बीच की जो दूरी होना चाहिए दोस्तों समान होना चाहिए। जैसे दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिए, यहाँ पे दोस्तों जो भी शब्द लिखा गया है, यहाँ पे दोस्तों शब्दों के बीच की दूरी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों शब्दों के बीच की दूरी दोस्तों समान है, यानी कि यहाँ पे शब्दों के बीच की दूरी जो है बहुत ज़्यादा नहीं है। लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों शब्दों के बीच की जो दूरी है, यहाँ पे दोस्तों देखिए, यहाँ पे जो भी शब्द लिखा गया है, यहाँ पे दोस्तों शब्दों के बीच की जो दूरी है, शब्दों के बीच की दूरी बहुत ज़्यादा है। तो एग्जाम में दोस्तों अगर आप शब्दों को बहुत दूर दूर लिखेंगे कॉपी भरने के लिए तो भी दोस्तों एग्जामिनर द्वारा आपका बहुत ज़्यादा नंबर काटा जाएगा। क्योंकि दोस्तों एग्जाम में कॉपी भरने के लिए अगर आप दूर दूर लिखते हैं या फिर कॉपी भरने के लिए सब कुछ करते हैं तो एग्जामिनर को दोस्तों पता चल जाता है कि कॉपी भरने के लिए किया गया है, प्रश्न का उत्तर लिखने के लिए नहीं किया गया है, और उस कंडीशन में दोस्तों एग्जामिनर आपका नंबर अवश्य काटता है। तो इसलिए दोस्तों एग्जाम में अगर आप दूसरी गलती को भी करते हैं, यानी कि अगर आप शब्दों के बीच की दूरी बहुत ज़्यादा छोड़ते हैं तो भी दोस्तों आपका नंबर काटा जाएगा। तो एग्जाम में दोस्तों आपको शब्दों के बीच की दूरी इतना नहीं रखना है, यानी कि कॉपी भरने के लिए आपको नहीं लिखना है, आपको प्रश्न का उत्तर लिखना है। अच्छे तरीके से प्रश्न का उत्तर लिखने के लिए आपको शब्द लिखना है, न कि कॉपी भरने के लिए आपको यहाँ पे लिखना है। तो इस बात को याद रखिएगा। अब दोस्तों हम लोग अगली गलती की बात करते हैं, गलती नंबर तीन की बात करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों गलती नंबर तीन की बात की जाए तो ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं कि शब्द गलत होने पर काट पीट करते हैं और गलतियों को छुपाने के लिए व्हाइटनर का प्रयोग करते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिए, यहाँ पे दोस्तों शब्द के गलत होने पे शब्द को काट पीट किया गया है और यहाँ पे दोस्तों गलतियों को छुपाने के लिए व्हाइटनर का भी प्रयोग किया गया है। तो एग्जाम में दोस्तों अगर आप लिखते समय अगर आपसे कोई शब्द गलत हो जाता है और शब्द के गलत होने पर अगर आप शब्दों को इस तरीके से काट पीट करते हैं या फिर अपनी गलतियों को छुपाने के लिए अगर आप पॉइंटर का प्रयोग करते हैं तो भी दोस्तों एग्जामिनर द्वारा आपका नंबर काटा जाएगा। क्योंकि दोस्तों जब आप शब्दों को काटपीट करते हैं या फिर इस तरीके से अगर आप पॉइंटर का प्रयोग करते हैं तो होता है क्या कि जो आपकी गलतियाँ होती है आपकी पूरी कॉपी में दिखने लगती है, यानी कि पूरी कॉपी के अंदर हाईलाइट हो जाती है और साफ साफ नजर आने लगती है कि यहाँ पे काटपीट किया गया है या फिर यहाँ पे गलती हुआ है तो वाइटर का प्रयोग किया गया है। तो एग्जाम में दोस्तों अगर आप गलती नंबर तीन करते हैं, यानी कि अगर शब्दों के गलत होने पर इस तरीके से काटपीट करते हैं या फिर वाइटनर का प्रयोग करते हैं तो भी दोस्तों आपका नंबर काटा जाएगा, इस बात को याद रखिएगा। तो शब्द गलत होने पर आपको क्या करना है ध्यान से समझ लीजिए। अगर आपसे कोई शब्द गलत हो जाता है तो आपको क्या करना है कि शब्दों को आपको इस तरीके से बीच से मार करके छोड़ देना है। जैसे मान लीजिए कि आपसे ये शब्द गलत हो गया, तो अगर आपसे ये शब्द गलत हो गया तो आपको इस तरीके से काटपीट नहीं करना है, बल्कि आपको क्या करना है कि जैसे मान लीजिए कि आपसे ये शब्द गलत हो गया तो आपको क्या करना है कि शब्द को एक बार इस तरीके से बीच से मार करके छोड़ देना है, बाकी आपको इसके साथ छेड़छाड़ नहीं करना है। क्योंकि अगर आप इसके साथ छेड़छाड़ करेंगे या फिर इस तरीके से काटपीट करेंगे तो ये जो है कि आपके पूरी कॉपी के अंदर साफ साफ दिखने लगेगा कि यहाँ पे काटपीट किया गया है, और जब एग्जामिनर के नजर आएगा तो एग्जामिनर आपका नंबर अवश्य कटेगा। तो इसलिए दोस्तों एग्जाम में आपको शब्दों के साथ छेड़छाड़ नहीं करना है और शब्द गलत होने पर इस तरीके से आपको काटपीट भी नहीं करना है और नहीं आपको वाइटनर का प्रयोग करना है। तो इस गलती नंबर तीन को याद रखिएगा। अब दोस्तों गलती नंबर चार की बात करते हैं जो ज़्यादातर स्टूडेंट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों गलती नंबर चार की बात की जाए तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि जल्दी जल्दी लिखने के लिए शब्दों को लाइन के नीचे लिखते हैं। ये गलती बहुत सारे लोग करते हैं। एग्जाम में क्या होता है कि शुरुआत में तीन से चार पेज, पाँच पेज, छः पेज इस तरीके से लिखते हैं और जैसे ही देखते हैं कि समय कम बचा है या फिर टाइम बहुत कम बचा है या फिर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा करने के लिए है, तो उस कंडीशन में दोस्तों बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जल्दी जल्दी लिखने के लिए और कापी जल्दी भरने के लिए जो शब्द होता है शब्दों को लाइन के नीचे लिखना शुरू कर देते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पे मैं आपको गलती नंबर चार दिखा रहा हूँ, यहाँ पर ध्यान से देखिए। यहाँ पे दोस्तों जल्दीबाजी में क्या किया गया है, यहाँ पे दोस्तों शब्दों को लाइन के नीचे लिखा गया है। यहाँ पे दोस्तों जो हमको लाइन दी जाती है, लाइन किस लिए दी जाती है, लाइन इसलिए दी जाती है कि जो भी हमारे शब्द हैं शब्दों को हम लाइन पर लिखें। लेकिन यहाँ पे दोस्तों अगर आप शब्दों को लाइन के नीचे लिखेंगे या फिर लाइन के बीच में लिखेंगे तो भी दोस्तों एग्जामिनर द्वारा आपका नंबर काटा जाएगा। तो इसलिए दोस्तों अगर आप गलती नंबर चार को भी करते हैं, यानी कि जल्दीबाजी में अगर आप शब्दों को लाइन के नीचे लिखते हैं या फिर लाइन के बीच में लिखते हैं तो आज के बाद से मत लिखिएगा, क्योंकि दोस्तों एग्जाम में अगर आप शब्दों को लाइन के नीचे लिखेंगे तो एग्जामिनर दोस्तों आपका नंबर बहुत ज़्यादा काटते हैं, इस बात को याद रखिएगा। तो आज के बाद से अगर आपको एग्जाम में जल्दीबाजी में लिखना है तो भी दोस्तों आप लाइन पर ही लिखिए, भले आपकी राइटिंग थोड़ा ख़राब हो उससे कोई बात नहीं है, लेकिन आपको कभी भी भूल करके भी आपको लाइन के बीच में या लाइन के नीचे आपको नहीं लिखना है। क्योंकि दोस्तों अगर आप जल्दीबाजी में नंबर पाने के लिए लिखेंगे, मेहनत करेंगे और एग्जामिनर द्वारा अगर आपका नंबर काट लीजिएगा तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि आपको जो भी लिखना है आपको लाइन पर ही लिखना है। लाइन इसीलिए दी जाती है ताकि आप लाइन के ऊपर लिखें, न कि लाइन के नीचे या लाइन के बीच में लिखें। अब दोस्तों हम लोग गलती नंबर पाँच की बात करते हैं। तो ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं कि कापी भरने के लिए शब्दों को बड़ा बड़ा लिखते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि कापी भरने के लिए जल्दीबाजी में क्या करते हैं कि शब्दों को बड़ा बड़ा लिखना शुरू कर देते हैं और हद से ज़्यादा बड़ा लिखते हैं। जैसे यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं गलती नंबर पाँच को, यहाँ पे दोस्तों जो भी शब्द लिखा गया है शब्द दोस्तों बहुत बड़ा बड़ा लिखा गया है अगर आप एग्जाम में इतना बड़ा बड़ा शब्द लिखते हैं या फिर कॉपी भरने के उद्देश्य से अगर आप इतना बड़ा बड़ा शब्द लिखते हैं तो भी दोस्तों एग्जामिनर द्वारा आपका नंबर काटा जाएगा। क्योंकि दोस्तों जो कॉपी चेक करने वाले एग्जामिनर होते हैं दोस्तों मूर्ख नहीं होते हैं या फिर पागल नहीं होते हैं। दोस्तों बहुत ज़्यादा पढ़ाई करके आए होते हैं, उनको पता होता है कि स्टूडेंट जो होते हैं कॉपी भरने के लिए लिखते हैं या फिर पढ़ाई किए होते तो लिखते हैं, उनको सब कुछ पता होता है। तो इसलिए दोस्तों अगर आप कॉपी भरने के लिए इतना बड़े बड़े शब्दों को लिखते हैं तो भी आपका नंबर काटा जाएगा, इस बात को याद रखिएगा। आपको शब्दों को कितना बड़ा लिखना है तो आप हमेशा जिस तरीके से लिखते हैं शब्दों को न तो ज़्यादा बड़ा लिखना है और शब्दों को न तो ज़्यादा छोटा लिखना है, क्योंकि दोनों कंडीशन में यानी कि मान लीजिए कि अगर आप शब्दों को ज़्यादा बड़ा बड़ा लिखते हैं तो भी आपका नंबर कटेगा और अगर आप शब्दों को ज़्यादा छोटा छोटा लिखेंगे तो भी आपका नंबर कटेगा। तो इसलिए दोस्तों शब्दों को न तो ज़्यादा बड़ा लिखना है और न ही शब्दों को ज़्यादा छोटा लिखना है, शब्दों को सामान्य लिखना है जिस तरीके से आप हमेशा लिखते हैं। तो गलती नंबर पाँच को भी याद रखिएगा, आपको शब्दों को इतना बड़ा बड़ा नहीं लिखना है। अब दोस्तों गलती नंबर छः की बात की जाए जो ज़्यादातर स्टूडेंट करते हैं, यहाँ पर दोस्तों ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं कि शब्दों के ऊपर की जो लाइनिंग होती है लाइनिंग सीधा नहीं खींचते हैं। और ये दोस्तों इसलिए करते हैं ताकि उनको जल्दीबाजी होता है, जल्दी जल्दी लिखना होता है, कापी बहुत ज़्यादा भरना होता है, सभी प्रश्नों के उत्तर लिखने होते हैं। तो जल्दीबाजी में ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि जो ऊपर की लाइनिंग होती है सीधा नहीं खींचते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ गलती नंबर छः को देखिए, यहाँ पे दोस्तों जो भी शब्द लिखा गया है शब्दों के ऊपर की जो लाइनिंग है, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर दोस्तों जो लाइनिंग है, शब्द जो लिखा गया है, शब्दों के ऊपर की जो लाइनिंग है दोस्तों सीधा नहीं खींचा गया है। यहाँ पर दोस्तों शब्दों के ऊपर की जो लाइनिंग है टेढ़ा मेढ़ा खींचा गया है। तो अगर आप एग्जाम में इस तरीके से शब्दों के ऊपर की जो लाइनिंग है अगर आप टेढ़ा मेढ़ा खींचते हैं या फिर जल्दीबाजी में अगर आप इस तरीके से टेढ़ा मेढ़ा करके लिखते हैं तो भी दोस्तों एग्जामिनर द्वारा आपका नंबर काटा जाएगा। क्योंकि दोस्तों इससे क्या होता है कि आपकी राइटिंग खराब होती है और देखने में अच्छा नहीं लगता है। और इससे दोस्तों क्या होता है कि जो ये आपकी जो लाइनिंग होती है दोस्तों इसके वजह से दूसरे शब्द भी खराब हो जाते हैं। तो इसलिए दोस्तों अगर आप एग्जाम में जल्दीबाजी में लिखते हैं या फिर शब्दों की जो ऊपर की लाइनिंग है अगर आप शब्दों के ऊपर की लाइनिंग सीधा नहीं खींचते हैं तो भी दोस्तों आपका बहुत ज़्यादा नंबर काटा जाता है, इस बात को याद रखिएगा। तो आज के बाद से आपको गलती नंबर छः भी नहीं करना है, आप थोड़ा आराम से लिखिए, थोड़ा धीरे लिखिए, अगर आप थोड़ा कम भी लिखेंगे तो चलेगा, लेकिन अगर आप जल्दीबाजी में मान लीजिए कि आप तीस पेज लिख दिए लेकिन अगर आप अच्छे तरीके से नहीं लिखेंगे और शब्दों के ऊपर की जो लाइनिंग है अगर आप शब्दों के ऊपर की लाइनिंग ही सीधा नहीं खींचेंगे तो आपको नंबर कहाँ से मिलेगा। इस बात को याद रखिए दोस्तों, आपको गलती नंबर छः नहीं करना है, आपको शब्दों के ऊपर की लाइनिंग सीधा खींचना है, इस बात को याद रखिएगा। अब दोस्तों गलती नंबर सात की बात की जाए जो ज़्यादातर स्टूडेंट करते हैं, तो गलती नंबर सात क्या है दोस्तों कि उत्तर या हेडिंग लिखते समय लाइन नहीं छोड़ते हैं। दोस्तों ये गलती बहुत सारे लोग करते हैं कि जब वो हेडिंग लिखते हैं या फिर किसी प्रश्न का उत्तर लिखते हैं तो प्रश्न का उत्तर लिखते समय लाइन नहीं छोड़ते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिए, यहाँ पे दोस्तों गलती नंबर सात को आप देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों प्रश्नोत्तर संख्या पाँच लिखा गया है और यहाँ पर दोस्तों देखिए, यहाँ पर दोस्तों पहला हेडिंग लिखा गया है, यहाँ से दोस्तों पहला हेडिंग आपका शुरू हुआ है और यहाँ पर दोस्तों आपका पहला हेडिंग खत्म हुआ है। तो जहाँ पर दोस्तों आपका पहला हेडिंग खत्म हुआ है और जहाँ पे आपका दूसरा हेडिंग शुरू हुआ है, तो पहले हेडिंग के खत्म होने पे और दूसरे हेडिंग के शुरू होने के बीच में दोस्तों यहाँ पे एक भी लाइन नहीं छोड़ा गया है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप एग्जाम में ये गलती करते हैं यानी कि एक हेडिंग खत्म होने के बाद दूसरे हेडिंग के शुरू होने पर अगर आप बीच में कोई भी लाइन नहीं छोड़ते हैं तो भी दोस्तों आपका नंबर काटा जाएगा। क्योंकि दोस्तों इससे क्या होता है कि जो कॉपी चेक करने वाले एग्जामिनर होते हैं उनको ये पता नहीं चल पाता है कि कौन सा हेडिंग कहाँ तक लिखा गया है, कौन सा हेडिंग कहाँ खत्म हुआ है। तो इसलिए दोस्तों अगर आप कोई भी हेडिंग लिख रहे हैं, जैसे यहाँ पर दोस्तों मैं आपको नीचे भी दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर दूसरा हेडिंग शुरू हुआ है और यहाँ पर दोस्तों खत्म हुआ है हेडिंग। तो जो हेडिंग खत्म हुआ है और जो हेडिंग शुरू हुआ है, यहाँ पर दोस्तों पता नहीं चल रहा है कि कौन सा हेडिंग कहाँ खत्म हुआ है, कौन सा हेडिंग कहाँ शुरू हुआ है। तो इसलिए दोस्तों अगर आप एग्जाम में ये गलती करते हैं, यानी कि पहले हेडिंग और दूसरे हेडिंग के खत्म होने के बीच में अगर आप लाइन नहीं छोड़ते हैं तो भी आपका नंबर काटा जाएगा। तो आपको दोस्तों एग्जाम में कितना लाइन छोड़ना है, तो याद रखिएगा आपको कम से कम एक लाइन छोड़ना है और अधिक से अधिक आपको दो लाइन छोड़ना है। जैसे दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा कि आपको एग्जाम में कितना लाइन छोड़ना है। जैसे दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिए, यहाँ पर दोस्तों जो भी लाइन छोड़ा गया है, देखिए यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, यहाँ पर दोस्तों पहला हेडिंग शुरू हुआ है और यहाँ पर दोस्तों पहला हेडिंग शुरू हुआ है और यहाँ पर दोस्तों आपका पहला हेडिंग खत्म हुआ है। और जहाँ पर दोस्तों आपका पहला हेडिंग खत्म हुआ है वहाँ पे दोस्तों यहाँ पे एक लाइन छोड़ा गया है बीच में, यानी कि पहले हेडिंग और दूसरे हेडिंग के बीच में यहाँ पे दोस्तों एक लाइन छोड़ा गया है। तो एग्जाम में दोस्तों आपको इसी तरीके से लिखना है, आपको कम से कम एक लाइन छोड़ना है और अधिक से अधिक आपको दो लाइन छोड़ना है, लेकिन आपको सटा सटा के नहीं लिखना है। इस बात को याद रखिएगा, अगर आप सटा सटा के लिखेंगे तो भी आपका नंबर कटेगा। अब दोस्तों गलती नंबर आठ की बात की जाए तो ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं कि परीक्षा में जो लॉन्ग क्वेश्चन होता है, लॉन्ग क्वेश्चन के आंसर डेढ़ से दो पेज में ही लिखते हैं। दोस्तों उनको ये पता नहीं होता है कि जो लॉन्ग क्वेश्चन होता है, लॉन्ग क्वेश्चन पंद्रह से बीस नंबर का होता है और लॉन्ग क्वेश्चन को अगर वो डेढ़ से दो पेज में लिखेंगे तो उनका नंबर अवश्य कटेगा, ये उनको पता नहीं होता है। जैसे यहाँ पे आप समझ लीजिए, मैं आपको समझा रहा हूँ। देखिए दोस्तों होता है क्या कि जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन होता है, यानी कि जो आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होता है, उसका उत्तर आपको पाँच सौ शब्दों में लिखना होता है। अब दोस्तों पाँच सौ शब्द आपके तब होंगे जब आप उसका उत्तर या तो आप तीन पेज में लिखेंगे, या तो आप साढ़े तीन पेज में लिखेंगे, या फिर आप चार पेज में लिखेंगे। यानी कि अगर आप कम से कम लिखेंगे तो तीन पेज में लिखेंगे तब आपका पाँच सौ शब्द होगा, या फिर थोड़ा और अगर आप अधिक लिखना चाहते हैं तो साढ़े तीन पेज में लिखिए, या फिर और अधिक लिखना चाहते हैं तो चार पेज में लिखिए। लेकिन अगर आप लॉन्ग क्वेश्चन के आंसर अगर आप डेढ़ पेज में लिखेंगे या फिर आप दो पेज में लिखेंगे तो आपका जो पाँच सौ शब्द है, पाँच सौ शब्द कंप्लीट नहीं होगा। और जब आपका पाँच सौ शब्द कंप्लीट नहीं होगा तो एग्जामिनर आपको नंबर कहाँ से देगा, नहीं देगा। इसलिए दोस्तों आपको क्या करना है कि एग्जाम में जो लॉन्ग क्वेश्चन होता है, खासकर जो लॉन्ग क्वेश्चन होता है जिसका उत्तर आपको पाँच सौ शब्दों में लिखना होता है, तो लॉन्ग क्वेश्चन का उत्तर आपको कम से कम तीन पेज में लिखना है। और अगर आपको थोड़ा ज़्यादा आता है तो आप साढ़े तीन पेज में लिखिए, और थोड़ा ज़्यादा आता है तो आप चार पेज में लिखिए, लेकिन कम से कम आपको तीन पेज में लिखना है, तीन पेज से आपको नीचे नहीं लिखना है। और भूल करके भी आपको डेढ़ पेज या दो पेज में नहीं लिखना है, डेढ़ से दो पेज में आपको लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर लिखना है। जो लॉन्ग क्वेश्चन होता है उसका उत्तर आपको तीन पेज, साढ़े तीन पेज या चार पेज में लिखना है, इस बात को याद रखिएगा। अब दोस्तों अगली गलती की बात की जाए तो ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं कि हेडिंग या उत्तर लिखने के लिए जेल पेन या स्केच का प्रयोग करते हैं। दोस्तों आज के टाइम में बहुत से स्टूडेंट पेपर में क्या करते हैं कि हेडिंग को हाईलाइट करने के लिए, यानी कि उसको आकर्षित बनाने के लिए क्या करते हैं कि जेल पेन लेकर जाते हैं या फिर स्केच का प्रयोग करते हैं, या फिर ऐसे पेन का यूज करते हैं जिससे लिखने के बाद हेडिंग बहुत चमकदार हो जाए या फिर हेडिंग बहुत आकर्षित होता है। लेकिन दोस्तों इसका दुष्प्रभाव क्या होता है, यानी इससे हानि क्या होती है कि जो आपका स्केच होता है या फिर आपका जो जेल पेन होता है उससे लिखने पे क्या होता है कि जो आपके अक्षर होते हैं अक्षर भी खराब होते हैं और उसकी जो स्याही होती है चारों तरफ फैल जाती है। जैसे दोस्तों यहाँ पे मैं आपको जेल पेन और स्केच से लिख करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर दोस्तों जैसे मान लीजिए कि अगर आप जेल पेन से लिखते हैं या फिर स्केच से लिखते हैं तो इससे क्या होता है ध्यान समझ लीजिए। जैसे यहाँ पर मैं अगर आप कुछ भी शब्द लिख रहा हूँ, यहाँ पे मैं जो भी शब्द लिखूंगा, ये जो शब्द है, ये जो स्याही है, ये स्याही दोस्तों आपके पेज के दूसरे साइड पर भी उतर जाएगी। आप इसको देख लीजिए। जैसे यहाँ पे मैं आपको शब्द लिखा तो ये जो शब्द है इसकी जो स्याही है, ये जो पेन है इसकी जो स्याही है, इसकी स्याही पेज के दूसरे साइड पर भी उतर जाती है। जैसे यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे दोस्तों मैं पेज के इस साइड पे लिखा और इधर इसकी स्याही उतर जाएगी। देखिए यहाँ से ध्यान से देखिए, यहाँ पे दोस्तों इसकी स्याही उतर गई है। तो दोस्तों स्केच या पेन से लिखने में ही बुराई है कि स्केच से या फिर अगर आप पेन से लिखते हैं तो होता है क्या कि जो इसकी स्याही होती है, इसकी स्याही दोस्तों पेज के दूसरे साइड पर भी उतर जाती है और दूसरे साइड के जो अक्षर होते हैं उसको भी ख़राब कर देती है। जैसे यहाँ पर दोस्तों मेरे हाथ में स्केच है, अगर मैं स्केच से भी कुछ भी लिखूंगा तो स्केच की जो स्याही होती है ये भी स्याही दोस्तों पेज के दूसरे साइड पर उतर जाती है। तो एग्जाम में दोस्तों आपको क्या करना है कि न तो आपको स्केच का यूज़ करना है और न ही आपको जेल पेन का यूज़ करना है। दोस्तों आज के टाइम में मार्केट में बहुत सारे पेन आ चुके हैं जिससे अगर आप लिखेंगे तो उसकी स्याही फैलेगी भी नहीं और अच्छे तरीके से भी लिख पाएंगे और उसकी जो स्याही होती है फैलेगी नहीं और न ही दूसरे साइड के अक्षर को ख़राब करेगी। तो एग्जाम में दोस्तों ऐसे पेन का यूज मत कीजिए जिससे लिखने पे उसकी स्याही फैले या फिर दूसरे साइड के अक्षर को भी खराब करे। अब दोस्तों गलती नंबर दस की बात की जाए तो ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न और लघु उत्तरीय प्रश्न को एक जैसा लिखते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पे आप समझ लीजिए, मैं आपको समझा दे रहा हूँ। दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं कि जो लॉन्ग क्वेश्चन होता है, यानी कि जो लॉन्ग क्वेश्चन होता है और जो शॉर्ट क्वेश्चन होता है, दोनों क्वेश्चन को क्या करते हैं कि अगर वो लॉन्ग क्वेश्चन के आंसर तीन पेज में लिखते हैं तो शॉर्ट क्वेश्चन के आंसर भी तीन पेज में लिखते हैं। अगर लॉन्ग क्वेश्चन के आंसर दो पेज में लिखते हैं तो शॉर्ट क्वेश्चन के आंसर भी वो दो पेज में लिखते हैं। यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन दोनों का आंसर वो सेम लिखते हैं। और जब दोनों का आंसर वो सेम लिखते हैं तो एग्जामिनर दोस्तों उनका नंबर अवश्य काटते हैं, क्योंकि जो लॉन्ग क्वेश्चन होता है इसका आंसर आपको पता होगा पाँच सौ शब्दों में लिखना होता है और जो शॉर्ट क्वेश्चन होता है इसका आंसर आपको पता होगा कम से कम तीन सौ शब्द या फिर ढाई सौ शब्द में लिखना होता है। तो इसलिए दोस्तों एग्जाम में जो लॉन्ग क्वेश्चन होता है अगर आप उसका आंसर तीन पेज में लिखते हैं और जो शॉर्ट क्वेश्चन होता है उसका आंसर अगर आप तीन पेज में लिखते हैं, यानी कि दोनों का आंसर अगर आप सेम लिखेंगे तो आपका नंबर काटा जाएगा। तो गलती नंबर दस को याद रखिएगा, एग्जाम में आपको लॉन्ग क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन दोनों को सेम नहीं लिखना है, दोनों को अलग अलग लिखना है। जो लॉन्ग क्वेश्चन होता है इसका आंसर आपको कम से कम तीन पेज में लिखना है, साढ़े तीन पेज में लिखना है, चार पेज में लिखना है, तीन साढ़े तीन और चार में लिखना है। और जो शॉर्ट क्वेश्चन होता है इसका आंसर आपको डेढ़ पेज से लेकर के दो पेज लिखना है, इससे ज़्यादा आपको नहीं लिखना है। इस बात को याद रखिएगा। तो दोस्तों ये दस गलतियां थी जो मैं आपको बता दी, जिसकी वजह से एग्जाम में एग्जामिनर द्वारा आपका बहुत ज़्यादा नंबर काटा जाता है। अगर आप इन दस गलतियों को याद रखेंगे और इन दस गलतियों को याद रख के अगर आप परीक्षा देंगे तो दोस्तों आपका नंबर नहीं कटेगा, बल्कि आपको और अच्छा नंबर मिलेगा। दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसे लगी, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like kijiye, शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिए। Thank you दोस्तों।